Om Shanti. My India healthy India के अंतर्गत इस स्वस्थ परिचर्चा में आप सभी दर्शकों का स्वागत है और हमारे बीच में है एक्सपर्ट स्त्री रोग विशेषज्ञ डॉक्टर पुष्पा पांडे जी। डॉक्टर पुष्पा पांडे जी, आपका इस स्वस्थ परिचर्चा में बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार, ओम शांति।
हमें कोशिश करते हैं कि आपको हम सेहतमंद बनाए रखें, लेकिन हमारा लाइफ स्टाइल ऐसा है कि कई बीमारियों की वजह है, जिसके कारण कई बीमारियां आज घर कर रही हैं और उनमें से कुछ एक बीमारियां जो हैं जिसको हम नज़रअंदाज कर देते हैं और वो समस्याएं गंभीर रूप ले लेती हैं। और आज हम बात करने जा रहे हैं मेंसेस प्रॉब्लम के बारे में। ये जो प्रॉब्लम है, समस्या है, आज दिन प्रतिदिन हर महिला को बढ़ती जा रही है। हर दो में से एक महिला को ये समस्याएं होती हैं और कुछ एक महिलाएं ऐसी हैं जो झिझक के कारण इस समस्या को नज़रअंदाज कर देती हैं और वो खुल के बता नहीं पाती हैं, जिसके कारण ये समस्या आगे चलकर गंभीर रूप ले लेती है। तो आज हम लगातार चर्चा करेंगे मेंसेस समस्या के बारे में डॉक्टर पुष्पा पांडे जी से।
जी।
डॉक्टर पुष्पा पांडे जी, सबसे पहला हमारा ये सवाल कि ये मेंसेस प्रॉब्लम है क्या और ये कब से, नॉर्मल मेंसेस कब से शुरू होती है?
तो मेंस्ट्रुअल साइकिल पहले हम नॉर्मल समझें, तब हम समझ सकते हैं कि उसमें समस्या क्या है। तो जो नॉर्मल मेंस्ट्रुअल साइकिल होती है वो नॉर्मल 28 डेज़ की होती है।
हम्म। जी।
तो 28 डेज़ में या तो 26 दिन इधर हो सकता है और 35 दिन इधर हो सकता है।
जी जी।
तो इतना अगर चेंज आता है तो उसमें कोई गड़बड़ नहीं है, वो उतना नॉर्मल है।
जी।
लेकिन एवरेज जो है 28 डेज़ होता है। और ये मेंसेस हर महिला को होता है अगर वो नॉर्मल है तो, क्योंकि ये एक जेनिटल सिस्टम आपका मैच्योर हो गया है, ये उसका एक साइन है।
जी जी।
तो जो फर्स्ट होता है उसको हमेशा मीनार्की कहा जाता है और जब एंड होता है तो उसको मेनोपॉज कहा जाता है और उसके बीच में फिर साइकिल जो है वो नॉर्मल आती है। और ये साइकिल एक्चुअल में होता क्यों है, ये हार्मोनल चेंजेस के कारण होता है। तो इसमें जैसे कि इस मॉडल में आप देखते होंगे कि ये डार्क कलर जो है, ये ये डार्क कलर जो एंडोमेट्रियम कहलाता है।
जी।
तो हर मंथ ये एंडोमेट्रियम वेजाइना के बाहर निकलता है, जो एक ब्लीडिंग का रूप देता है और उसको ही हम नॉर्मल मेंस्ट्रुअल साइकिल कहते हैं, जो कि एक नॉर्मल है और वो पुरुषों को नहीं होता, वो महिलाओं को होता है।
जी जी। कहते हैं। जी। जी जी।
तो इसलिए एबनॉर्मलिटी या प्रॉब्लम्स भी जो होती हैं वो इसमें महिलाओं को ही होती हैं, लेकिन ये बहुत आवश्यक है।
डॉक्टर Pushpa Pandey ji, तो आपने बताया कि नॉर्मल मेंसेस क्या होते हैं।
जी,
आ, इसके बड़े कारण या कारण क्या हो सकते हैं?
समस्याओं के।
समस्याओं के कारण या बड़े कारण क्या हो सकते हैं?
तो इसमें जो एबनॉर्मेलिटी होती है, तो एबनॉर्मेलिटी क्या-क्या होती है, पहले तो हमारी महिलाओं को ये जानना चाहिए कि अगर मान लीजिए कि माह मंथ में दो बार हो रहा है तो वो भी गड़बड़ है, वो ठीक नहीं है।
जी। जी जी।
और अगर हो रहा है उसके बाद अगर सेवन डेज से ज़्यादा है तो भी ज़्यादा है।
जी जी।
अगर उसमें क्लॉट्स पास हो रहे हैं तो भी वो ठीक नहीं है। और अगर बीच-बीच में स्पॉटिंग हो जाती है तो भी वो ठीक नहीं है।
जी।
तो ज़्यादा होना, बहुत कम होना या बहुत ज़्यादा अंतराल में होना, कभी-कभी ऐसा भी होता है कि जैसे दो महीना हो- दो मंथ में नहीं होता है और उसके बाद लगातार होता रहता है।
जी।
तो ये भी सारी एबनॉर्मलिटीज़ हैं जो कि बहुत सारी महिलाएं होती हैं। इसका कारण कारण जो होता है, एक तो सबसे पहला कि हार्मोनल प्रॉब्लम होता है।
जी।
हार्मोनल प्रॉब्लम, अगर हार्मोन गड़बड़ है तो उसके कारण ये एबनॉर्मल ब्लीडिंग हो सकती है। दूसरा जो कारण होता है, या कहीं गठान हो गई है, चाहे वह उसमें हो, यूट्रस में हो, अंदर की साइड हो, अंदर की जो गठान होती है उसको हम पॉलिप कहते हैं।
जी जी।
और जो दूसरी जो गठानें होती हैं, जैसे इसमें बहुत ही सुंदर दिखलाया हुआ है, ये फाइब्रॉइड, हाँ, कि ये यूट्रस के मांसपेशियों में जो हो जाता है इसको फाइब्रॉइड कहते हैं, और जो अंदर होता है उसको पॉलिप कहा जाता है।
हम्म।
तो इसके कारण भी सारी एबनॉर्मलिटीज़ होती हैं।
हम्म।
और साथ ही साथ अगर ओवरी में कुछ डिफेक्ट हो गया, जैसे कि जिसको कहते हैं पॉलीसिस्टिक ओवेरियन सिंड्रोम, तो यहाँ छोटी-छोटी जो गठानें बन जाती हैं उसके कारण भी एबनॉर्मलिटीज़ हो सकती हैं। और अगर किसी भी भाग का कैंसर है, चाहे वो वेजाइना, इधर का वेजाइना का कैंसर है, चाहे वो सर्विक्स का कैंसर है, चाहे यूट्रस का कैंसर है, कहीं भी अगर कैंसर होता है तो ये ब्लीडिंग हो सकती है।
जी। जी।
तो इसके ये सारे कारण इसमें बहुत ही स्पष्ट दिखाए हुए हैं।
अच्छा डॉक्टर Pushpa Pandey ji, तो ही कारण की बातें, स्ट्रेस भी इसका कारण है क्या?
जी। हाँ, ये भी आपने बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा।
जी।
जो स्ट्रेस है वो तो एक कारण है, क्योंकि जो मेंस्ट्रुअल साइकिल की जो स्टार्ट होती है या जो उसको कंट्रोल करता है वो हाइपोथैलेमस करता है, और हाइपोथैलेमस इमोशनल एक्टिविटी के लिए रिस्पॉन्सिबल माना जाता है।
जी। जी।
तो स्ट्रेस अगर होता है तो सारी साइकिल डिस्टर्ब हो जाती है। जैसे हमारे पास पेरेंट्स यूजुअली हमने देखा कि टेंथ क्लास में जब बच्चे रहते हैं तो टेंथ क्लास के बच्चियों को पेरेंट्स लेकर आते हैं कि उनको या तो बहुत ज़्यादा हो रहा है या बिल्कुल बंद हो गया है।
हम्म हम्म हम्म। जी जी।
यहाँ तक कि हमने देखा कि एक एक साल तक बंद हो जाता है, क्योंकि स्ट्रेस के कारण इतना ज़्यादा होता है कि हार्मोनल इम्बैलेंस हो जाता है और पीसीओडी हो जाता है, वो भी एक स्ट्रेस का भी कारण है, लाइफस्टाइल के कारण है, पॉलीसिस्टिक ओवेरियन सिंड्रोम उसमें भी होता है।
जी जी।
तो स्ट्रेस डायरेक्ट और इनडायरेक्ट दोनों असर तो करता ही है। इवन जब मैरिज होती है तो मैरिज के बाद जो महिला का जो घर बदल जाता है, घर बदल जाता है तो भी उसको ब्लीडिंग स्टार्ट हो जाती है या फिर नहीं होता है, ऐसा भी होता है।
जी। जी।
और बहुत सारे लोगों का अनुभव है कि जैसे जब सफ़र करने जाते हैं तो बहुत सारे हमारे पास ऐसे पेशेंट्स आते हैं कि मैडम जब हम ट्रैवल करते हैं तो नहीं भी रहता है तो भी पता नहीं क्यों हो जाता है, तो ये स्ट्रेस के कारण है क्योंकि हार्मोनल इम्बैलेंस हो जाता है।
हम्म हम्म। जी जी। उस समय भी स्ट्रेस बढ़ जाता है। जी जी। जी जी।
तो स्ट्रेस तो है ही एक कारण।
इसका एक वजह स्ट्रेस है। आप मोटापा भी क्या इसकी वजह हो सकता है?
बिल्कुल बिल्कुल।
हम्म।
आजकल की जो लाइफ स्टाइल है उससे सीडेंटरी लाइफ स्टाइल है और सीडेंटरी लाइफ स्टाइल के कारण मोटापा बहुत ज़्यादा हो गया है।
जी जी। जी। जी जी। जी।
तो मोटापे के कारण जो ईस्ट्रोजन हार्मोन, जो कि महिलाओं के हार्मोन होते हैं, वो टेस्टोस्टेरोन में चेंज होने लगते हैं। जब टेस्टोस्टेरोन में चेंज होते हैं तो चूंकि पुरुषों को तो मेंसेस होता नहीं है, तो इसी कारण उनको कम होने लगता है।
जी जी। जी।
तो अधिकतर लोगों को, महिलाओं को कंफ्यूजन रहता है, वो हमको ये कहते हैं कि डॉक्टर हमको होता नहीं है, मेंसेस नहीं होता इसलिए मोटे हो जा रहे हैं, जबकि उल्टा है, आप मोटे हो इसलिए आपको नहीं हो रहा है।
मोटा मोटे हो रहे हैं। जी जी। जी जी।
तो ये हमारे दर्शकों को जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि ये बहुत कंफ्यूजन होता है लोगों को, है ना?
जी जी। तो मोटापा भी इसकी बड़ी वजह है।
हाँ बिल्कुल।
Dr. Pushpa Pandey जी, जैसे कि आ, इस दौरान पीरियड्स के दौरान आ, पेन होता है, दर्द होता है, तो उसका कारण क्या होता है?
जी। जी जी। हाँ, तो जो पेन होता है पीरियड्स के दौरान, इसको हम मेडिकल साइंस में डिसमेनोरिया कहते हैं।
जी।
और डिसमेनोरिया जो होता है वो दो तरह का होता है। एक जो होता है जिसको प्राइमरी डिसमेनोरिया या स्पाज्मोडिक डिसमेनोरिया कहते हैं, और जो दूसरा होता है वो सेकेंडरी डिसमेनोरिया होता है।
जी जी। जी।
तो जब एडोलेसेंट एज में जब मेंसेस स्टार्ट होता है तो दर्द प्राय प्राय थोड़ा बहुत तो सबको होता है, और उसका कारण ये है कि यूट्रस कॉन्ट्रैक्ट होता है, स्पाज्म में जाता है, तो वो ब्लीडिंग होती है।
जी जी।
और शुरू शुरू में थोड़ा ज़्यादा होता है क्योंकि जो यूट्रस की जो ओपनिंग होती है जिसको ऑस कहते हैं वो थोड़ा कॉन्स्ट्रिक्ट होता है, तो उसके कारण प्रेशर लगता है उसको जाने में ब्लड को, तो उसके कारण भी दर्द हो सकता है।
हम्म हम्म हम्म। जी जी। जी।
और स्पाज्म तो अगर उस समय दर्द की थोड़ी दवाई ले लेते हैं तो कोई ऐसा नुकसान नहीं होता है, पेन किलर लिया जा सकता है।
पेन किलर लिया जा सकता है। जी।
और धीरे धीरे जब आ, कभी जो मैरिड लेडीज़ होती हैं उनका ठीक हो जाता है क्योंकि ऑस जो होता है वो बड़ा हो जाता है, तो इसलिए ठीक हो जाता है उसका। लेकिन मेन जो है सेकेंडरी डिसमेनोरिया वो बहुत पेनफुल होता है।
जी।
और सेकेंडरी डिसमेनोरिया में होता है जब मेंसेस स्टार्ट होता है तब तो उतना पेन नहीं होता है, लेकिन जो बाद में ये पेन बढ़ जाता है और उसका कारण होता है, इसको कहते हैं एंडोमेट्रियोसिस। तो एंडोमेट्रियोसिस एक बहुत बड़ा कारण है। तो जैसे आपने देखा है इस मॉडल में कि यहाँ पर जो अंदर की जो लाइनिंग होती है इसको हम एंडोमेट्रियम कहते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो यूजुअली जो मेंसेस के समय ये बाहर निकल जाता है, लेकिन कुछ कारण पता नहीं है कि ये जो एंडोमेट्रियम होता है ये बाहर ना जाकर बॉडी के विभिन्न भागों में चला जाता है, जैसे कभी ओवरी में चला जाता है।
जी जी। जी। जी जी जी।
जब ओवरी में चला जाता है तो जब यहाँ पर मेंसेस सेकेंड डे फ्लो ज़्यादा बढ़ता है तो ये भी सूज जाता है और इसको फिर यहाँ पर ब्लड भर जाता है, इसको हम चॉकलेट सिस्ट ऑफ ओवरी कहते हैं।
हम्म। अच्छा।
तो उस समय बहुत ज़्यादा तकलीफ होती है, यहाँ तक कि वेजाइना में भी हो जाता है, किसी भी भाग में हो जाता है।
अच्छा।
जैसे ये वेजाइना में ये जो रेड कलर का ये जो बताया है ये सारे एंडोमेट्रियोसिस के हैं और ऐसी महिलाओं को दर्द बहुत ज़्यादा होता है। तो ये आजकल ये भी बढ़ गया है। अब इसका एग्जैक्ट कारण तो पता नहीं है कि कारण क्या है, लेकिन ये है। इसके और भी ट्रीटमेंट होते हैं कि हार्मोनल है, अगर हार्मोन दिया जाता है और हार्मोन से नहीं ठीक होता तो फिर सर्जरी की जाती है।
अच्छा। अच्छा, ट्रीटमेंट होते हैं या फिर सर्जरी भी की जा सकती है।
हाँ, होता है, होता है।
जी।
डॉक्टर से इसमें सलाह लेना चाहिए सेकेंड डिसमेनोरिया में।
जी जी।
प्राइमरी में तो आप एक दो टैबलेट ले लोगे तो उसमें कोई नुकसान नहीं रहता है।
और बाकी फिर सलाह लेना बहुत ज़रूरी है अगर ज़्यादा दर्द होता है तो।
हाँ, अगर ज़्यादा दर्द है तो तो ले ही जाना चाहिए फिर डॉक्टर के पास।
जी जी। डॉक्टर पुष्पा पांडे जी, जैसे आपने बताया कि दर्द होता तो पेन किलर लिया जा सकता, कोई नुकसान नहीं है।
हाँ बिल्कुल, कोई ज़्यादा ज़्यादा नहीं लेना चाहिए, क्योंकि अगर मान लो आप हमेशा आपको आदत पड़ जाती है तो उसका असर किडनी पर होता है।
अच्छा। अच्छा, मतलब कम ले सकते, कभी कभी ले सकते।
कम ले सकते हैं, एक या दो टैबलेट आप शुरू से में ले लो तो जिससे आपको नॉर्मल रूटीन में कोई प्रॉब्लम नहीं होती, उसमें कोई नुकसान नहीं होता है।
जी। हम्म। आ, जैसे कि भारत में आ, महिलाएं जब कोई विशेष कार्यक्रम होता है, आध्यात्मिक प्रोग्राम होता है और उस समय वो चाहती हैं उस दौरान कि हमको पीरियड्स ना आए, तो उसको रोकने के लिए वो दवाइयाँ लेती हैं, तो क्या ठीक है ये?
जी। हाँ, वो हमारे पास भी बहुत सारे ऐसे पेशेंट आते हैं और जैसे उनके यहाँ मैरिज है या कोई आध्यात्मिक कोई फंक्शन होने वाला है तो उसके लिए आते हैं।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
तो उनको हम लोग पोस्टपोनमेंट ऑफ मेंस्ट्रुएशन कहते हैं कि हम थोड़े दिन तक उनको ज़्यादा प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन कहते हैं, वो हम उनको देते हैं। तो इसको लेने में कोई नुकसान नहीं, लेकिन बार बार बिना डॉक्टर के सलाह के नहीं लेना चाहिए। तो उससे ये होता है जो आपकी नॉर्मल साइकिल है वो चेंज हो जाती है।
जी जी। हम्म हम्म।
तो ले सकते हैं, इसमें कोई ऐसे ज़्यादा नुकसान नहीं होता है।
अच्छा, डॉक्टर पुष्पा पांडे जी, अगर हम एज की बात करें तो ये टीन एज में मेंसेस संबंधी समस्याएं आती हैं, तो क्या-क्या समस्याएं या क्या-क्या परेशानियां हो सकती हैं?
जी। हम्म। हाँ, हाँ।
एडोलेसेंट एज जिसको जो हमने कहा, हम ऐसे शुरू होता है।
हम्म, जब उस समय मेंसेस शुरू होते हैं तो उनको क्या परेशानियां हो सकती हैं?
जी जी जी। तो जब एडोलेसेंट एज में जैसे जब स्टार्ट होता है, ब्रेस्ट सबसे पहले डेवलप होता है, उसके बाद मिनार्की होता है, मतलब लास्ट ये है कि आपका मेंसेस स्टार्ट होता है जिसको कि हम मिनार्की कहते हैं।
हम्म।
तो इसका जो हाइपोथैलेमो पिट्यूटरी एड्रिनल एक्सिस से कंट्रोल होता है, तो चूंकि वो डेवलपिंग स्टेज में रहता है, तो डेवलपिंग स्टेज में होने के कारण बहुत सारी प्रॉब्लम्स आ सकती हैं।
हम्म।
तो बहुत सारे पेरेंट्स ऐसे घबरा जाते हैं क्योंकि दो साल तक ये साइकिल इर्रेगुलर हो सकती है।
हम्म हम्म हम्म, जी जी।
कभी-कभी बच्चों में दस दस पंद्रह पंद्रह दिन ऐसे होता रहता है, और उस कभी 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 प्रॉब्लम हो सकती है कि मान लो उसमें गठान कुछ हो या कुछ ऐसी प्रॉब्लम हो, लेकिन यूजुअली दो साल तक जो होता है वो नॉर्मल होता है।
हम्म। जी जी।
उसमें इरेगुलरिटी में पेरेंट्स को यही समझना चाहिए, खास मदर को समझना चाहिए कि इसमें कोई घबराने की आवश्यकता नहीं है।
नहीं है।
दो साल तक वो जो एक्सिस है, हाइपोथैलेमो पिट्यूटरी एक्सिस, जो कि कंट्रोल करता है, वो डेवलप होता रहता है। इसमें कोई घबराने की बात नहीं है, इसमें डॉक्टर के पास ले जाने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, लेकिन डॉक्टर के पास तब ले जाना चाहिए जबकि उसको या तो बहुत ज़्यादा खून की कमी हो गई हो, इतना ज़्यादा ब्लीडिंग हो रही हो, या फिर इतना ज़्यादा दर्द हो रहा हो कि वो स्कूल बहुत दिन जा ही ना पा रही हो, तब फिर हम उनको ट्रीटमेंट देते हैं।
जी जी जी। हाँ जी। जी, ये तो हुई डॉक्टर Pushpa Pandey ji teen age की बातें। आ, ये मिडिल एज में भी क्या कोई समस्याएं आ सकती हैं?
हाँ, जिसको रिप्रोडक्टिव पीरियड कहते हैं, जैसे एडोलेसेंट एज की प्रॉब्लम है, उसके बाद मिडिल एज में भी बहुत सारी प्रॉब्लम आती हैं और उसका कारण अलग होता है क्योंकि जो एक्सिस है वो पूरी डेवलप हुई होती है, लेकिन हार्मोनल प्रॉब्लम उस समय भी हो सकता है, उस समय भी पीसीओएस हो सकता है।
जी जी। जी।
बहुत सारी महिलाएं जब हमारे पास आती हैं तो वो इसलिए आती हैं कि स्टर्लिटी जिसको कहते हैं कि संतान ना होना, उसके कारण आती हैं। तो उस समय पता चलता है कि उनको पीसीओएस की प्रॉब्लम है, क्योंकि उस समय भी इरेगुलर साइकिल उनको उसके कारण हो जाती है। और फाइब्रॉइड का जो सबसे ज़्यादा इंसिडेंस होता है वो मिडिल एज में होता है।
जी जी।
कैंसर की संभावना तो थोड़ी कम होती है, लेकिन जो गठानों की संभावना है वो सबसे ज़्यादा होती है। और उस समय जिसको हम कहते हैं पेल्विक इन्फ्लेमेटरी डिजीज़, अर्थात इन्फेक्शन होना या सूजन आ जाना। तो जेनिटल सिस्टम में जब सूजन आता है या इन्फेक्शन होता है तो उस समय भी कभी-कभी ब्लीडिंग होती है और ब्लीडिंग के साथ दर्द भी होता है, तो उस समय भी ये इरेगुलर साइकिल और ये प्रॉब्लम से पेशेंट्स हमारे पास बहुत आते हैं।
डॉक्टर Pushpa Pandey ji, जैसे जब मेंसेस बंद होने वाले होते, पीरियड्स बंद होने वाले होते हैं, जब वो 40 से 45 वर्ष की जो उम्र होती है जिसको मेनोपॉज जब हाँ कहा जाता है, तो उस समय क्या परेशानियाँ हो सकती हैं?
जी। जी। जी, जी। जी, जी। मेनोपॉज कहा जाता है। जी। हाँ, उस समय भी हमारे पास महिला आती है, उस समय भी इरेगुलर साइकिल होती है और उस समय जब मेनोपॉज स्टार्ट होता है उसके पहले से ही ब्लीडिंग इरेगुलर चालू हो जाता है और जब तक ख़त्म नहीं होता तब तक दो तीन साइकिल, जैसे यहाँ पर एक्सिस डिस्टर्ब हो जाती है तो यहाँ लास्ट स्टेज में भी हाइपोथैलेमो पिट्यूटरी एक्सिस डिस्टर्ब हो जाती है, हार्मोनल थोड़ा सा इम्बैलेंस हो जाता है।
जी। जी जी। हम्म
हार्मोनल इम्बैलेंस जो एज के एक्सट्रीम में ज़्यादा होता है, तो एज के एक्सट्रीम के कारण ये इरेगुलर साइकिल में आ सकते हैं। तो अगर कम जाता है तो उसमें कोई नुकसान नहीं है कि मान लो दो महीने में आ रहा है, तीन महीने में आ रहा है तो तो अच्छा, ये नॉर्मल साइकिल कहलाती है, ये कोई एबनॉर्मलिटी नहीं है।
जी जी जी।
लेकिन अगर ज़्यादा जाता है तो फिर ये प्रॉब्लम कहलाता है।
जी। आ, जिस समय समस्या बढ़ जाती है मेंसेस प्रॉब्लम की, तो उस समय जागरूकता क्या ज़रूरी है?
जी। उस समय सबसे पहले तो ये कि अगर ज़्यादा हो रही है तो आप उसको किसी से छिपाएं नहीं, ज़रूरी डॉक्टर के पास जाएं।
जी। हम्म हम्म।
हर शहर में बहुत सारे गायनोकोलॉजिस्ट हैं और आपको पाँच मिनट लगेगा, कोई ज़्यादा टाइम तो लगेगा नहीं। हाँ, कहीं ऐसा ना हो कि आप उसको छिपाते रहें और इतना ज़्यादा एनीमिया हो जाए कि आप कुछ भी काम भी ना कर पाएँ, आपके दूसरे अंग भी इन्वॉल्व हो जाएं, या फिर हो सकता है पहली बार जो ये ब्लीडिंग एबनॉर्मल हो रही है वो कैंसर का कोई साइन हो और आपको समझ में ना आ रहा हो और इतनी बड़ी गठान हो गई हो और आप उस गठान को देख समझ नहीं पा रहे हैं, तो आप डॉक्टर के पास जाएं, डॉक्टर उस चेकअप कराएगा, पूरा सोनोग्राफी कराएगा और सब आपको ब्लड टेस्ट कराएगा, तो जैसे कारण तो पता चलेगा ना, तो जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
जी जी। जी जी। इसमें साफ सफाई का भी विशेष ध्यान देना ज़रूरी है।
हाँ, ये खास हमको एडोलेसेंट एज से ये सिखलाना चाहिए। इसको हम मेंस्ट्रुअल हाइजीन बोलते हैं।
जी जी।
मेंस्ट्रुअल हाइजीन बहुत आवश्यक है क्योंकि अगर एडोलेसेंट एज से उस बच्ची ने सीख लिया कि कैसे हमको सफाई रखनी है तो वो इन्फेक्शन नहीं होता, क्योंकि इस इन्फेक्शन के कॉम्प्लिकेशंस बहुत होते हैं।
जी। जी जी। जी।
Pelvic inflammatory disease, urinary tract infection हो जाता है इससे, अगर वो साफ़ सफाई का ध्यान नहीं रखते हैं।
जी।
और आजकल एक ख़ास हम जो किशोरियों को या स्कूलों में भी ये बात बतलाई जा रही है मेंस्ट्रुअल हाइजीन की, कि जो पहले सैनिटरी पैड्स लिए जाते थे, उस सैनिटरी पैड्स के कारण बहुत ज़्यादा नुकसान हो रहा था। इवन बेंगलोर सिटी वगैरह में में आप देखो मेट्रोज़ में कहा जाता है जो नालियाँ जो ब्लॉक होती हैं, जो चोक होती हैं, उसका एक बहुत बड़ा कारण सैनिटरी पैड है। तो इसलिए इन सैनिटरी पैड्स को अब यूज़ नहीं करना है, उसकी जगह जो कॉटन पैड्स आते हैं, कॉटन, पहले तो पुराने ज़माने में महिलाएं कॉटन यूज़ करती थीं,
हम्म हम्म जी।
जी जी।
लेकिन वो कॉटन साफ नहीं रहता था, वो उसी को बार बार गंदगी में यूज़ करती थी, तो वो तो हाइजीन प्रॉपर नहीं था। लेकिन आजकल ये कॉटन पैड्स जो होते हैं वो मिलते हैं, मार्केट में मिलते हैं, उनको यूज़ करना चाहिए।
जी जी। जी।
तो उनको यूज़ करके और आराम से धो के आप सुखा सकते हैं, जिससे कि ये जो एनवायरमेंटल पॉल्यूशन बहुत ज़्यादा हो रहा है, तो एनवायरमेंटल पॉल्यूशन नहीं होता।
जी जी जी।
आजकल दूसरा मेंस्ट्रुअल कप आया है। मेंस्ट्रुअल कप जो होता है ये मैरिड लेडीज़ तो बहुत अच्छे से यूज़ कर सकती हैं, अनमैरिड को थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है, आ, लेकिन वो भी ऐसी कोई समस्या नहीं है, वो अगर कोई यूज़ करना सीख जाता है तो उसमें कोई प्रॉब्लम है नहीं।
जी। नहीं। जी।
तो हाइजीन का भी ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है और अगर इसको चेंज करें पैड्स को तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ये।
जी। जी जी। Dr. Pushpa Pandey ji, जैसे कि हर बीमारी खान पान से जुड़ी होती है, तो इसमें हमारी डाइट कैसी होनी चाहिए?
जी। वैसे जैसे हमने कहा कि एनीमिया भी एक कॉज है ब्लीडिंग का। एनीमिया मतलब कि हमारा डाइट ठीक नहीं है, प्रॉपर डाइट नहीं है, तो ये इनडायरेक्ट भी कभी-कभी जो सिस्टमिक प्रॉब्लम होती हैं, सिस्टमिक प्रॉब्लम के कारण भी इरेगुलर साइकिल होता है, तो न्यूट्रिशन डेफिशिएंसी भी उसका एक कारण है।
हम्म।
जैसे एडोलेसेंट एज में टेंथ की जैसे हमने बतलाया था, बच्चियों को बहुत सारे लाते हैं, तो वो भी है, अगर डाइट भी प्रॉपर नहीं है, स्ट्रेस तो है ही, और उसके कारण अगर डाइट प्रॉपर नहीं है, न्यूट्रिशन डेफिशिएंसी के कारण भी बहुत सारे लोगों को एमिनोरिया हो जाता है।
जी जी। जी। जी जी।
एमिनोरिया मतलब मेंसेस का ना आना, मेनोरेजिया मतलब कि बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग होना, तो दोनों एनीमिया के कारण हो सकता है, न्यूट्रिशन डेफिशिएंसी के कारण हो सकता है।
जी।
तो महिलाओं को as compare to males diet की ज़्यादा अच्छी आवश्यकता होती है, क्योंकि हर मंथ कुछ ब्लड लॉस होता है और ब्लड लॉस होने के कारण आयरन की भी ज़्यादा ज़रूरत होती है और विटामिन्स, प्रोटीन्स, ये सब की ज़्यादा ज़रूरत होती है।
जी जी। जी जी।
इसलिए इन महिलाओं को ज़रूर ध्यान देना चाहिए। और हमारे देश में महिलाएं सबसे लास्ट में खाती हैं और लास्ट में खाने के कारण न्यूट्रिशन डेफिशिएंसी रहती है, इसलिए मेंस्ट्रुअल प्रॉब्लम्स और भी ज़्यादा हो जाती हैं।
जी। जी। हम्म हम्म। मतलब महिलाओं को अपने ऊपर विशेष ध्यान देना चाहिए कि जब वो समाज पर, परिवार पर ध्यान दे सकती तो अपने ऊपर तो ध्यान दे ही सकती हैं। Dr. Pushpa Pandey ji, क्या इसमें एक्सरसाइज या व्यायाम का भी कोई रोल है?
हाँ, जैसे कुछ प्रॉब्लम्स जो होती हैं वो एक्सरसाइज की डेफिशिएंसी से ही होती हैं।
हम्म।
जैसा एक है पॉलीसिस्टिक ओवेरियन सिंड्रोम, कि अगर आप एक्सरसाइज नहीं करते तो मोटापा तो होगा ही, और मोटापा होगा उसके साथ आपको मेंस्ट्रुअल इरेगुलरिटी हो जाएगी।
जी। हम्म।
और पीसीओएस एक फिजिकल प्रॉब्लम भी है और बहुत साइकोलॉजिकल डिस्टर्ब करने वाले भी प्रॉब्लम है। और दूसरी जो मिडिल एज है उस समय भी एक्सरसाइज बहुत ज़रूरी है, क्योंकि उससे फ़ायदा ये होता है कि एक्सिस, हमारी जो हाइपोथैलेमो पिट्यूटरी एक्सिस है वो प्रॉपर काम करती है। प्रॉपर काम करने के कारण ये यूट्रस, ओवरीज, ये सारे जो हार्मोन हैं ये, ये भी प्रॉपर काम करते हैं, तो उससे जैसे साइकिल प्रॉपर होती है।
जी।
फिर मेनोपॉज एज में भी ये भी देखा गया है कि मेनोपॉज एज में जो एक्सरसाइज करते हैं उनका मेनोपॉज बहुत स्मूथ होता है और बहुत खुश भी रहते हैं।
जी जी। जी।
तो एक्सरसाइज का भी बहुत ज़्यादा इसमें रोल है, चाहे वो किसी भी प्रकार की एक्सरसाइज करें, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि आप फिक्स एक ही तरह की एक्सरसाइज करो।
जी जी।
मेन जो है कि आपको सीडेंटरी लाइफस्टाइल नहीं होनी चाहिए।
जी जी। Dr. Pushpa Pandey ji, इसमें आध्यात्मिकता या मेडिटेशन का कोई खास रोल है?
या मेडिटेशन। मेडिटेशन का रोल तो है ही, चाहे इनडायरेक्ट कहो या डायरेक्ट कहो, क्योंकि हर जगह बात वही आती है कि हाइपोथैलेमस से ही सारा हार्मोनल कंट्रोल रहता है।
जी। जी।
तो अगर हमारा ये मेंटल कंट्रोल है, खुद पर कंट्रोल है, मतलब हाइपोथैलेमस पर कंट्रोल है, हमारे स्ट्रेस पर कंट्रोल है, तो हमारे हार्मोनल साइकिल पर कंट्रोल है।
हम्म
जब साइकिल पर कंट्रोल है तो हमारी जो साइकिल है वो ठीक होगी, बिल्कुल रेगुलर होगी।
हम्म।
और जो भी समस्याएं आती हैं, कभी-कभी क्या होता है कि छोटी-छोटी प्रॉब्लम्स होती हैं, अगर थोड़ी सी भी इरेगुलरिटी हुई तो महिलाएं परेशान हो जाती हैं।
जी।
लेकिन जब जो मेडिटेशन करता है तो उसको मालूम होता है कि जो छोटी समस्या आई है, अगर डॉक्टर ने मान लो कुछ बता भी दिया कि आपको फाइब्रॉइड यूट्रस है, तो जो नॉर्मल जो महिलाएं होती हैं वो तो घबरा जाती हैं कि पता नहीं क्या हो गया, और मान लीजिए बाई चांस कैंसर भी हो गया, ठीक है, तो जो महिलाएं मेडिटेशन करती हैं
जी। हम्म हम्म। जी। हम्म।
उनका व्यवहार और उनके बॉडी के प्रति प्रभाव बहुत ज़्यादा सकारात्मक होता है। बीमारी आई है तो जो मेडिटेशन करता है उसको मालूम है कि बीमारी आई है तो चली भी जाएगी, चली जाएगी, वो हमेशा के लिए रहने वाली नहीं है।
उसका गहरा असर नहीं पड़ता। हाँ, आई है चली जाएगी, नहीं है।
तो उससे साइकोलॉजिकल बहुत असर होता है। आई है तो वो अपने मेडिटेशन के माध्यम से भी कई अपनी बीमारियों को ठीक कर लेते हैं।
जी।
ये भी बड़ा वंडर है। बहुत सारी महिलाओं को हमने देखा कि जो मेडिटेशन करते हैं उनको अगर प्रॉब्लम होती है तो कैंसर का भी मान लो उनको ट्रीटमेंट चलता है, तो नॉर्मल लोगों को हमने देखा और जो मेडिटेशन करते हैं, तो मेडिटेशन करने वालों का कैंसर का उनका इलाज हुआ, सब हुआ, तो जो मेडिटेशन नहीं करते उनको फिर से हो जाता है, लेकिन इन महिलाओं को नहीं होता है।
पॉजिटिव ऊर्जा के द्वारा। जी। हम्म हम्म। जी।
इतनी ज़्यादा इसमें पावर होती है। तो इसमें हमको हेल्दी रहने के लिए और हमारा रिप्रोडक्टिव सिस्टम हेल्दी रहे, जेनिटल सिस्टम हेल्दी रहे, इसके लिए मेडिटेशन का तो बहुत ज़्यादा रोल है। हमने देखा अधिकतर जो हिस्ट्रेक्टॉमी होती है, हिस्ट्रेक्टॉमी कहते हैं ऑपरेशन, मतलब बच्चेदानी निकालना, तो उसकी हमने एक रेट्रोस्पेक्टिव स्टडी की थी।
जी। हम्म
रेट्रोस्पेक्टिव मतलब कि जो उनकी हिस्ट्री हमने देखा, तो अधिकतर महिलाओं में ये पाया गया कि उनको या तो डिप्रेशन था या वो स्ट्रेस थी, तो उनमें ही हिस्टेक्टोमी की संभावना ज़्यादा हुई।
हम्म हम्म। हम्म, हम्म। जी, माना मेडिटेशन से अपने स्ट्रेस को कम करके अपनी बीमारियों को
बहुत कम कर सकते, बीमारियों को भी हम कंट्रोल कर लेते हैं।
कंट्रोल कर सकते हैं।
बिल्कुल।
आ, डॉक्टर पुष्पा पांडे जी, आपने बताया कि मेडिटेशन से अपनी बीमारियों को कंट्रोल किया जा सकता है, तो हमारे दर्शकों को और बताएंगे कि और कैसे उस मेडिटेशन को हम करें, उसको जीवन में उतारें और उससे और क्या-क्या फ़ायदे हो सकते हैं।
मेडिटेशन के हमारे जीवन में बहुत ज़्यादा फ़ायदे होते हैं, क्योंकि इससे यहाँ जो राजयोग मेडिटेशन, जो कि मैं खुद भी प्रैक्टिस करती हूँ और मैंने खुद भी अपने लाइफ में अप्लाई किया है और इससे मैंने खुद भी अपने लाइफ में बहुत ज़्यादा फ़ायदे देखे हैं।
जी। जी, जी। हम्म।
और इसको जब हम सुबह सुबह करते हैं तो सुबह जो हमारे जो स्ट्रेस हार्मोन्स होते हैं वो कम हो जाते हैं।
सुबह जल्दी उठना।
सुबह जल्दी उठते हैं, सुबह जल्दी उठते हैं और सुबह उठकर ही हम मेडिटेशन करते हैं।
जी।
तो इसमें हम पहले अपने आप को जानते हैं और अपने आप को प्रैक्टिस करते हैं कि I am separate from this body, मैं इस शरीर से अलग एक मेटाफिजिकल एनर्जी हूँ।
जी। जी।
आजकल वैसे भी साइंस कहता है कि एवरीथिंग is energy, ये दिस इज़ फिजिकल एनर्जी और उसके अंदर जो इस बॉडी को चला रही है दैट इज़ मेटाफिजिकल एनर्जी.
जी, जी।
तो हम अपने आप को उसको अनुभव करते हैं क्योंकि हम वही हैं कि I am energy, I am a soul.
जी। हम्म, हम्म।
जैसे ही हम ये अनुभव करते हैं तो हमारे अंदर से पीसफुल हार्मोन रेस रिलीज होने लगती हैं, क्योंकि आत्मा की जो क्वालिटीज़ होती हैं वो ही हम सबको चाहिए और उसके बिना ही अगर हमको वो नहीं मिलता है तभी हमको स्ट्रेस होता है।
जी। जी। जी, जी।
तो चूँकि आत्मा के सेवन क्वालिटीज़ जो हम इसमें अनुभव करते हैं कि मैं शांत स्वरूप हूँ, प्रेम स्वरूप हूँ, आनंद स्वरूप हूँ, शक्ति स्वरूप हूँ, तो पहला ही स्टेप इसका यही है। तो आप सोचो जैसे ही हम ये अनुभव करते हैं हमारे अंदर एक अनोखी सी सुख शांति की अनुभूति होती है, हाइपोथैलेमस बिल्कुल रिलैक्स हो जाता है। तो ये तो पहले स्टेप में ही हम रिलैक्स हो जाते हैं।
जी। आप
फिर इसका जो दूसरा स्टेप होता है कि हु इज़ सुप्रीम, जो कि इस शांति का, प्रेम का वो सोर्स है। तो जैसे ही हम उसको याद करते हैं तो हमारे अंदर एक करंट सी प्रवाहित होती है और सारा सुख शांति प्रेम आनंद होता है। तो ये तो हमारे फिजिकल बॉडी में असर होता ही है, उसके साथ ही हमारे दूसरे भी बहुत सारे फ़ायदे होते हैं। मतलब पॉजिटिव हेल्थ तो क्रिएट करता ही है। कभी ऐसे व्यक्ति जो भी मेडिटेशन करता है उसको डिप्रेशन भी नहीं होता, जैसे हमने कहा ना कि बहुत सारे केसेस डिप्रेशन के होते हैं, और हमारे रिलेशनशिप भी इसमें बहुत इम्प्रूव हो जाते हैं।
हम्म।
आप Pushpa Pandey जी, आपने बहुत ही अच्छी बात बताई मेंसेस प्रॉब्लम के संबंधित, और सबसे बड़ी बात तो आपने मेडिटेशन और आध्यात्मिकता के बारे में बताया कि उससे स्ट्रेस को कम किया जा सकता है, लाइफ स्टाइल के बारे में आपने जागरूक किया और विशेष साफ सफाई पर हमको भी ध्यान देना है।
जी।
तो बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर Pushpa Pandey जी, आपने इतनी अच्छी बात हमारे बीच में रखी। जैसे कि कहते हैं कि आज आपने जो डॉक-, डॉक्टर Pushpa Pandey जी से समस्याओं का हल जाना, परेशानियों का हल जाना कि, अ, महिलाओं को अपने स्वास्थ्य के ऊपर विशेष ध्यान देना है कि जब आप समाज को, परिवार को संभाल सकती हैं तो अपने आप को क्यों नहीं संभाल सकती, और जब आप अपने ऊपर विशेष ध्यान देंगी, अपने आप को स्वस्थ रखेंगी तो परिवार को भी आप बहुत अच्छे से संभाल सकती हैं। तो स्वस्थ रहिए, खुश रहिए, यही हम चाहते हैं। हम फिर मिलेंगे एक नए एपिसोड के साथ। नमस्कार, ओम शांति।
शांति।